शिमारू के नई वीडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें इंपॉसिबल, महुरत कल का है तो शादी भी कली होनी चाहिए ना? जैसी आपकी मर्जी, दूले की बात को कौन टाल सकता है? देना के बेस्ट फ्रेंड हो, हम चाहते हैं हमारी शादी में, तुम सभाला बानो तो बताओ, बानोगे दूले की बात बनोगे हमारा सावपाला बंच जी, ऐसी कैसी? हम बनेंगे हम साथ होंगे तो दूले राजा नाराज भी नहीं होंगे हम रभाएंगे जिम्मेदारी कलती कर दीवंच बाबू अब साथ रहकर हम तुम पर नज़र रख सकेंगे सबूट ठून सकेंगे यह सहवाला तुम्हें वर्माला कभी नहीं पहनने देगा बड़ी महंगी डील कर ली गोराव अब तुम देखना, तुम्हारा क्या-क्या लोटता है यहां हम फेरों की अगनी जलाएंगे वहां तुम्हारी चेता जलेगी यह एक ज़िए जलेगी अगनी जलेगी आगनी लोटता हुआ यह ज़िए वहां उखना थानल नवराथरी के इस दो अधिनों में सब लोग खोशिया की काम ना करते है पर यहां तो मारी सिंदगी की एक ही खोशिया और वो भी लुटते जा रही है कैसे मा, मा कैसे दूसरी शादी कर ले हो, अमा की परिक्षा दे सकते हैं, लेकिन इतना बढ़ा त्याग नहीं कर सकते हो, अमारी मतद करो मा, अमारी मतद करो काल शादी है, और शादी से पहले कुछ भी करके हमें बंच का पर्दा पाश करना है, क्या करें, कैसे रूखे इस शादी को बंच कमने में नहीं, यही माका है हर भार ऐसा लगता है कि सब कुछ हमारे सामने है, बस हमें नहीं नहीं दिख रहा है ए बाता रानी, मतद करो, कुछ तो ऐसा दो जिससे हम बंच का काला चिठा खोल सकें क्यांगाता तो जिससे हम बंच काला बंच का फिए रही बंच कि अर्फिया में करें दो थाइन प्रोड थाइन परें परिप्ट करें दोना बार दूरा है महिंतर चौतरी पड़े अब गर के बेपर्स भी साहिं कियो है पर यह वंच के रूम में क्या कर रहे हैं इसका मतलब वंच जो भी कर रहा है वो इस घड़ से जुड़ा हुआ है आप गर खाली करो हमने एक पैसला लिया है हम वंच जी से शादी करना चाहते हम अपरादरी के पावफ दिनों में उसे शादी का पाप नहीं लेना चाहते है मत करवा हमसे है समाथ हम और कुछ नहीं चाहते है हम सिर्फ अपने गौरब को चाहते हैं कुछ करो हम अपने गौरब से अलत मत करो हमारी मतत करों, मैं मतत करों अपना है सच क्या सच हमने कभी जूट भोला ही नहीं है तुम्हें बस कहना अब अब और नहीं अब ना कोई बहाना ना कोई दलील हमें सिर्फ सत सुनना है बता हो तुम्हें इशादी क्यों कर रही है तुम्हें इशादी तुम्हें क्यों आसे बार रहाऊ जुट बोलती हो कैना इस वार हमें सिर्फ सत सुनना है सच सुननना है तुम्हें तुम्हें तु ठीक सुननोंहन परिशान ओ चुके तुम्हें बस करो हमें जिन्दगी में परिश mejor तुमने जला दिया था उन्टे फिरों की अगनी में तो तुमने इसे वापस क्यूं मचाया हमसे मू मोरती हो हमसे दूर जाती हो अपनी जिंदगी से चले जाने के लिए कहती हो सब जूट कहती हो गहना गुर्दे को अपनी जिंदगी से निकालने ही पाई हमें क्या निकालोगी गहना और पात हमें जिंदगी से निकालने की नहीं है अब किसी और को अपनी जिंदगी म न्हांज रो किए प्लम्य के टेहानों लेकिन तुम हर भार हमे अन्सुना करती है ? तुम पहले अन्सेली नहीं थि ख्याना आ का हएे है, पहले अन्टस ही घरते हैं Blessa लेकिन अन्सुना तुम हमें कभी नहीं किया गया तो फिर अगा तुम सच सुनना ही नहीं चाहती है, या सच पहले से जानती हो, वो सब सच जो हमें नहीं पता है जिस बीते हुए कल को तुम बचाना चाहती हो ना गयना, तुमें उसकी कसम सच बोलो वरना आथ सब जलेंगे पागल हो गे उकर गोरव यह क्या कर रहे हो तुम, हाँ हो गया है हम पागल कहना, आस तक समस्दार बनकर देख लिया हमने, लेकिन कुछ नहीं हुआ, अपशाद हमारे पागलपन से तुम्हारा सच सामने आ जाए क्यारा, इसकुट्टे को तुमने बचा लिया था, अरास तो हमें नहीं बचा पाओगे तुम्हें सच बोलो चोड़ो गॉरभ यह कर रहे हो गॉरभ यह सब अर कुछ नहीं, सिर्फ सच बोलो क्या सच जाता है कुछ, तुम्हें दिखाई देता है ना सबकुछ वारी आखों में, फिर क्या सुनना चाते हो तुम अंसे पहाम जाते है कि वारिज जी एक घट्या इंसान है और पिर यह मुझे खादी कर रहे है क्योंकि अबच बूर है क्या है के अनक Trym श्लबूरी नएंस पागल्पन कहते हैं तुमने दिखाई तना समझजड़य से काम लिया ता ने भी हम बना तुमारा! घर हेना घरागान है तुमने भी बना तुम्हारा! नहीं छान estosग है जाना है तुम्हारे बेवकूब बनने की कोई वजा नहीं है, क्या वजा है? वजा है और वो वजा ये है कि हम भायेतर चौधरी की बेटी है उनका अपना खूद मैं तर्च्वारी है उमारे पिता है हागो और जब तक हम इस प्रच्षाई की खुशी को जीते हैं अच्छी ने आवारा सौधा कर दिया इस गर को निला मोने से बचा लिया उनोंने इसलिए गोरो हम उम इस गर में शादी करके यहां से क्या तर्च्विता हो हुर्मारे पिता अमारा परिवार सब कुछ सब लोग सअड़क आजाते दुर्मां कुम पर दिकिसी स्टाता नहीं है कि हम नाराज भी हो तो किस सले हमारी तो किसमत ही हम से नाराज होकर बैठी hem रिदा केहम है अवे सब कुछ मिला लेकिन.. अधूर्ह सारे रिस्ते हमें अधूरफ हुर्ह पस्टमी का रिष्ता अधूरा बेटी का रिष्ता अधूरा जिसके किमत ही रूट कर भेटी चोप यजसे क्वाप यह से पूरी हो सकते है खूर्फ तुबह confirmed है जब लेकिन उन्होंने हमें मना कर दिया, उन्होंने अमसे कहा कि तुम ये बात किसी को नहीं बताओगी, अगर ये सच्चा ही सब के सामने आ जाती तो उनका परिवार तोट जाता, सब कुछ बिखर के रहदा था, उनके परिवार की खुशिया बनी रहे इसलिए हमने अपनी को जाताओगी, वहाँ हमें अपनी बीटी के तौट पर स्वीकार लेंगे, सब कुछ सच्च बता देंगे, अमें अपना नाम देंगे, अपनी पहचान देंगे, वहार जीद हमें देंगे दिसके आम हकतार पहले से हैं, और कोरा, और कोरा, इसलिए है, ये फी एक वज़ा कि हम इस शादी के लिए बाज़ गए ओई आपल, रज़ आपल, आपल, तुम ही किया वहाथ किया कि नदे कुछ गलत नहीं किया कहना इस तुम अब आपलागी करते ना वो ऐसे आसुनी बात है हम लाज आपल, तुम दुनिया के सबस्चे मिस्वारत हैं तुम्हारे आप से पहले लोगों को रखती हो गैना, तुम्हे हमारे लिए अपनी कुछी अंदाओ पे लगाती है, इस फैमली के लिए जिसका तुम्हे पता हमी चला है, अपने पापा के लिए, जो लोग अपने से पहले दूसरों को रखते हैं और अपने सपनों से पहले द अपने बत्मी का दर्जा नहीं देपाए गैना पर वो तुम्हें अपनी बेटी मानेंगे अब है बहुत कुछी है तुम्हें तुम्हें तुम्हारा हक मिलेगा समाज के सामने सरूपर कर चीने का मौका मिलेगा वो सम्मान मिलेगा और गेना, तुम्हारी इस नही जिन्दकी के शुरुआत में, हम तुम्हारे साथ है। पर हम तुम्हे उस वंजद से शादी नहीं करने देंगे। तुम्हे अपने पिता का नाम मिलेगा। उस कमी रवश का नहीं! तुम हमारे साथ हो Barn sage, जा अपर हमे वंजदू के साथ जाना होगा। हमें अमारा पियर तुम्हे लिकाया उस प्रत हमारा ऑर नहीं मिल पाया। तुम्हारा गॉरा अधूरा रहिया गॉर्ज़ा और तुम्हाना साथ देने के लिए देखो हम क्या लाएं ये क्या है? ये उस तौदे की कीमत है कहना जो तुम्हे और तुम्हारे पापा को शादी के बाद चुकानी पड़ेगी ये चौदरी मैंशन के प्रॉपर्टी पेपरस हैं जो हमें वंच के रूम से मिले हैं वंच, तुम्हारे बापा के सारी प्रॉपर्टी सबकुछ अपने नाम करने वाला है अगर तुम्हे शादी कर भी लोगी न तो भी तुम्हारा पूरा परिवार सडक पर आ जाएगा अरे समझौता इसलिए किया जाता ताकि कोई धोका ना हो और कहना अगर समझौता ही धोका बन जाए तो फिर कोई क्या करेगा अभी भी कुछ नहीं बिगड़ा है अभी भी हमारे एक हात में सबूत है और दूसरे हात में मौका है हम वो उस सब को चून कर लाएंगे जो भंश अपने नाम करना चाहता है भंश तुम हमारे परिवात को बरबाद करना चाहते थे अब तुम्हारे उल्टी गिंटी शुरू अब देखो हम तुम्हें कैसे बरबाद करते हैं? हम तोनों वो भी एक प्लाइन के साथ है तो जो चल रहा है जैसे चल रहा है उसे बैसे ही चलने तो उसको सोचने दो कि सबकुछ उसके प्लाइन के मताबिक हो रहा है और अजब कल तो मंडब में बैठो होगी ना तो हम वो सारे सबूत लेकर रहेंगा और पूरे परिवार के सामने उसे एक्सपोज करेंगे कर अजब के सामने उसकी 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 शादी नहीं होगी बर्माती होगी अजब करेंगे परिवार में अपने परिवार में अब नहीं रहने देखेंगे इस लडाई में हमारा साथ दे तो हमारी रक्ष करना माता रहा है इस नवमी के बाद कल विजय दश्मी है और इस विजय दश्मी पर बंच नाम की बुराही पर अच्छाई की जीत होगी तुमारी जीत है हमारी जीत हमारी जीत हमारी जीत हमारी जीत हमारी जीत हमारी जीत है माधा रानी अक्सर इंसान हिमत तब हाता है जब वो मन्सिल के बहुत करीब होता है पर आप हमें हारने मत देदा कल वजय दश्मी है पर आप हमारी वजय आज ही सुनिष्टिप कर दीजिएगा है मत अरानी हमारी चीछ सिर्फ उस फाइल पर नरबर है उसे ढूनने में मुदद करना कर दो अपने मात की जै बोलो शेरा वाली माता की जै वैसे तो अप खर में सत्यनारन की पूजा रखनी जाए थी पर शादी नवरात्रों के आखरी नवरात्री में है इसे अच्छा और क्या हो सकता है एक मिनेट ये शादी का जोड़ा वैसे तो लड़के वालों के दर्फ से आता है पर मैं ही लेए बंच बेटे से कम थुड़ी ना है मैं दूरे की मा भी हो और साज भी तुम से ज़्यादा किसमत वाली तो मैं हूँ एसी किसमत भगवान किसी को ना दे क्योंकि जिसे आप अपना समझ रही है मैंसा वो हम सब का दुश्मन है कि यह लो बेटा कि यह ना आज बंच के नाम की पूरा सोला सिंगार करना पाकि जब वो देखे न वो तुमें देखता रह जाए सोला सिंगार नहीं सत्रा सिंगार करोंगे और सतर्वा सिंगार बंच के लिए कुछ स्यादा ही खास होगा लेना थो मुस्कुरा तो दुटा यही अस्ती सिंगार होता है जब वंच मंडप में आएगा न तब यह उसे दे दे न वो मुह में रख लेगा यह वचन और फेरे के वग बहुत शुब होता है सबाले की उपादी ही मिली है तास तो मिलना ही चाहिए हमने घर के सभी जेन्स के लिए पगड़ी मंगवाई है हालात अच्छे होते तो पूरे पटना के लिए मंगवाते हैं पपिलाल जितना हो पाया उतना करती है है मुझा बहुत बादी स्थास स्थास स्कुआ़ स्ची स्थास मना लो खुशिया वांचग नी होत रे लेकिन याद रखना इस तशेरा होगा रावन का वद और ले जाएगा राम अपनी सीता को कौना कच्छी उमर में होता है इसलिए रिष्टे भी कच्छी रहते हैं जिसे हमारे लिए तयार होना चाहिए था उसे किसी और के लिए सजा रहे हैं शादी के वोरस में अच्छन निभाई थी और सिम्मेदर यहम निभाएंगे साथ फेरों के साथ साथों वचन निभाएंगे उस वंश सिर्थ तुमारी शादी नहीं होने थे लिए तयाना आज वंश की शादी नहीं उसका परदाफाश होगा इस अधूरे प्याह की पूरी कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाईए शिमारू मंग